कुतुब मीनार विवाद के बाद अब अजमेर शरीफ की दरगाह को लेकर विवाद शुरू हो गया है। महाराणा प्रताप सेना के संस्थापक और राष्ट्रीय अध्यक्ष राज्यवर्धन सिंह परमार ने अजमेर शरीफ दरगाह को मंदिर होने का दावा किया है, जिसको लेकर महाराणा प्रताप सेना के संस्थापक और राष्ट्रीय अध्यक्ष राज्यवर्धन सिंह परमार ने दिल्ली के वीपी हाउस में प्रेस वार्ता का आयोजन किया और मीडिया को संबोधित करते हुए कहा कि अजमेर में बनी दरगाह शिव मंदिर है। पृथ्वीराज चौहान के समय में मौजूदा दरगाह पर शिव मंदिर था, जिसे मुगल आक्रमणकारियों ने कब्जा कर मजार बना दिया था। उन्होंने दावा पेश करते हुए कहा कि मजार परिसर में कई दीवारों पर हिंदू देवी देवताओं कमल का फूल बने हुए हैं, जो कि उस दौरान मंदिर को तोड़कर बनाया गया था। परमार ने कई नक्शा भी जारी किया है, जिस पर उन्होंने चिन्हित करते हुए नक्शे को दिखाने का प्रयास किया है। यह नक्शा एक हजार वर्ष से पहले का कागजात होने का दावा किया गया है। उन्होंने दावा किया कि नक्शे में दिखाए गए स्थान पर शिव मंदिर था, जिस पर मुगल आक्रमणकारियों ने मजार बना दिया था। उनके इस बयान से पूरे देश में कई दिनों से धार्मिक और राजनीतिक चर्चाएं तेज हो गई हैं और कई संगठनों ने अजमेर दरगाह की पुरातत्व विभाग से जांच कराए जाने की मांग भी की है। परमार ने बताया कि मैं 30 मई को आगरा के ताजमहल के अंदर शिव चालीसा का पाठ अपने एक लाख कार्यकर्ताओं के साथ पढ़ने की तैयारी में था, लेकिन आगरा प्रशासन ने अनुमति नहीं दी। और क्या कुछ कहा, ये सुनाते हैं इस रिपोर्ट में।
आगरा से आया है, जिस पे लिखा है कि पर्यटकों को हवाला देते हुए अनुमति नहीं मिली। हमें अपनी आस्था का भी ध्यान है और हमें संविधान का भी ध्यान है, इसलिए हमने निर्णय लिया है कि कल सुबह 10 बजे हम यहीं पर शिव चालीसा करेंगे और अब शिव तांडव भी करेंगे। एकदम उनके दावे को रद्द करते हैं और उनके गोरख धंधे को बंद करने का काम महाराणा प्रताप सेना करेगी। अब हमने एक स्वास्तिक चिन्ह दिखाया था आज से दो तीन दिन पहले, ये नक्शा आया है, ये एक हजार एक सौ सत्तर ईस्वी का नक्शा है, जिसमें यह हमारा शिव मंदिर है और यह हमारा संस्कृत विद्यालय और विष्णु मंदिर, विष्णु मंदिर, इसकी जांच की जाए और जांच करने के उपरांत हमने सरकार को चिट्ठी लिखी है और हम दरगाह वालों को यह चेतावनी देते हैं कि अपना गोरख धंधा तत्काल बंद कर लें। महाराणा प्रताप सेना शांत बैठने वाली नहीं। भारत हिंदुओं का देश है, मुसलमानों का देश है, इस देश में सभी का सम्मान, लेकिन हम संविधान के तहत मांग कर रहे हैं, उसकी जांच होनी चाहिए। हम कोई लड़ाई नहीं कर रहे हैं, कोई दंगा फसाद नहीं कर रहे हैं। और कुरान कहती है कुल अल्लाह अल्लाह समद लम यलिद वलम यूलद कुफुवन अहद। कब्रें नहीं होनी चाहिए, मजारें नहीं होनी चाहिए। मोहम्मद साहब जो अल्लाह के आखिरी पैगंबर थे, जिनको ये अपना नबी कहते, उनकी मजार पे कोई नहीं, एक बतासा तक चढ़ाने नहीं जाता।
दिल्ली से BCN news के लिए ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।